Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आया, देखिए बात करेंगे Ready to Move Stocks की। हम बात करते हैं किस तरीके से Stocks बेस बना रहे हैं और लैंडिंग से पहले देखिए, और मैं कहूँगा बिल्कुल उड़ने से पहले किस तरीके से अपने बेस पे वो स्टॉक जाता है वो आप देखोगे, समझोगे, सीखोगे। और छुपे हुए शेयर्स अक्सर हम आपके सामने लेके आते हैं जो कि लाइमलाइट से दूर होते हैं, उनसे बहुत कुछ सीखने समझने की कोशिश करते हैं। रिस्क मैनेजमेंट, मोमेंटम, प्रोबेबिलिटी की टर्मिनोलॉजी में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूंगा, आपने तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन की लर्निंग सीरीज आपके बहुत काम की है, बहुत इंपॉर्टेंट ये सीरीज जरूर देखें, समझें और प्रैक्टिस करें, बैक टेस्ट करें। वीकेंड जब आपके सामने आता है तो प्रैक्टिस करें, बैक टेस्ट करें, प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी रिसेंटली निफ्टी की वीकली ऑप्शन सेलिंग सीरीज में एक और वीडियो कल के बाद आज एक और वीडियो ऐड आपके सामने हुआ है। ढेर सारी इंपॉर्टेंट चीजें लर्निंग, यानी कि the big expiry jump आपको देखने को मिला, वो सारी चीजें आपके सामने शेयर की गई है। और रिसेंट वीडियो कल हमने बात करी थी यानी कि कुछ टेक्सटाइल Stocks की, उसके बाद जॉकी इंडिया के शेयर की, तो आप ये रिसेंट वीडियोस देख सकते हो। और फिर अभी निफ्टी की वीकली ऑप्शन सेलिंग सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो लर्निंग का। कल हम इंडोरामा सिंथेटिक के बारे में बात कर रहे थे जो कि जबरदस्त मूव आज की डेट में देखने को मिला इंडोरामा सिंथेटिक में। उसके बाद हमने जिक्र किया था सिवा टेक्स यार्न लिमिटेड का, बहुत जबरदस्त मूव यहां पे भी हमको देखने को मिला। पेज इंडस्ट्रीज जबरदस्त तो नहीं, लेकिन ये भी स्टार्ट होता हुआ देखने को मिला पेज इंडस्ट्रीज। इंडोरामा का अगर जिक्र करते हैं तो ये बहुत इंपॉर्टेंट मैं कहूंगा, इंडोरामा में हमें टू पॉइंट सिस्टम देखने को मिला था। ये देखिए क्लियरली इक्वल लोज के साथ साथ प्रॉपरली डाइवर्जेंस देखने को मिला था, साथ में मोमेंटम वापस आता हुआ देखने को मिला था। यही कारण था कल की डेट में इंडोरामा का डिस्कशन चल रहा था, जिक्र चल रहा था और इंडोरामा ने कमाल कर दिया, एक बढ़िया मूव आज की डेट में दे। कल की क्लोजिंग और आज में बढ़िया मूव स्टार्ट किया, बढ़िया वॉल्यूम के साथ इंडोरामा ने। साथ के साथ अगर मैं फिर से जिक्र करूंगा पेज इंडस्ट्रीज का, आप ध्यान देना पेज इंडस्ट्रीज के शेयर में वहां पे क्या कुछ उम्मीदें थी, क्या कुछ हुआ। आज की डेट में कुछ और Stocks का जिक्र करेंगे। पेज इंडस्ट्रीज, ये देखिए पेज इंडस्ट्रीज में भी सिमिलर टू पॉइंट सिस्टम देखने को मिला था और बिल्कुल इसमें और भी बेहतरीन क्वालिटी का टू पॉइंट सिस्टम। प्राइस जरूर महंगा है, बहुत सारे लोगों का कमेंट आया था यार चालीस बयालीस हजार का तो एक ही शेयर है, तो देख लीजिए क्या आने वाले टाइम पे स्टॉक में स्प्लिट होगा। देखिए कई बार शेयर का प्राइस बहुत महंगा होता है तो कंपनी कुछ अच्छे के लिए यहाँ पे स्टॉक को स्प्लिट करने का भी ट्राई करती है। फोर्टी थ्री थाउजेंड जैसे आइशर मोटर का हुआ था, तो यहाँ पे जब स्टॉक स्प्लिट होता है तो वहां पे आपको इसका वन टेंथ प्राइस यानी कि चार पांच हजार का देखने को मिलता है। फिर आती है जबरदस्त रैली, तो यहाँ पे जो सिचुएशन कल की डेट में थी बिल्कुल जाता हुआ, लेकिन अभी थोड़ा सा गया है। टू पॉइंट सिस्टम परफेक्ट वाला पेज इंडस्ट्रीज ने दिखाया था, ये तो हम ऑलरेडी जिक्र कर चुके हैं। और कब जिक्र किया है ये देखिए इन दो वीडियो में कल की इनका जिक्र किया है, लेकिन आज जिक्र करेंगे Campus Activewear यानी कि फुटवेयर की कंपनी, जबरदस्त स्टॉक रेवेन्यू प्रॉफिट। लेकिन इस स्टॉक को अगर मैं देखूं Campus Activewear, क्योंकि हम इसका जिक्र आज पहली बार नहीं पिछले कुछ टाइम से कर रहे हैं, लेकिन ये स्टॉक भागा नहीं है, ये स्टॉक भागा नहीं है। जहां पे था बिल्कुल वहां से 15-20 पॉइंट ऊपर नीचे हो रहा है और अभी तक मैं कहूंगा एक बेहतरीन क्वालिटी का मूव जो इससे एंटीसिपेट था, जो इन लेवल्स से हम एंटीसिपेट कर रहे थे कि यार ये भागेगा और अपने गंतव्य स्थान तक पहुंचने की कोशिश करेगा, देखिए, लेकिन अभी भी उसी जोन में बैठा हुआ है। सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि इन जोन्स को आप देखिए और यहाँ पे देखिए वीकली में हम मोमेंटम वाले जोन में, जो कि काफ़ी अच्छी बात लगी। और जब ये मोमेंटम में आया था तब भी ये स्टॉक 280-90 के प्राइस पे था, आज भी ये स्टॉक ज़्यादा नहीं 20-25 पॉइंट ही ऊपर है। लेकिन अच्छी बात डेली टाइम फ्रेम में मुझे लगी स्टॉक में साइकिल स्टार्ट होती है, 200 SMA तक शेयर आता है, देखिए डेली टाइम फ्रेम में बिल्कुल इससे नीचे नहीं जाता है, फिर वापसी फिर से मोमेंटम देखने को मिलता है, तो बहुत बेहतरीन मैं कहूंगा। बट डेली की साइकिल ऑलरेडी स्टार्टेड है, यानी कि पेशेंस कितना चाहिए होता है आप देख सकते हो। जिसने एंट्री ली होगी डेली की साइकिल में 280-90 के आसपास, यानी कि जून जुलाई में एंट्री ली होगी जून के टाइम फ्रेम में, लेकिन स्टॉक को जून का महीना गया, जुलाई गया, अगस्त गया, सितंबर आ गया, 3 महीने हो गए, लेकिन इसने हिलने का नाम नहीं लिया। लेकिन जब हिलेगा, जब रेडी हो रहा है, जब ऊपर जाएगा तो एक ही साथ फिर आप देख सकते हो ऐसे स्टॉक किस तरीके से, ये रिवर्सल वाली कैटेगरी के Stocks हैं। कैसी कैटेगरी के? रिवर्सल वाली कैटेगरी के। साइकिल ऑलरेडी स्टार्ट करके बैठे हुए हैं देखिए। तो ये है Campus Activewear. तो उम्मीद करता हूं कि Campus Activewear अपने गंतव्य स्थान तक पहुंचने की जल्द से जल्द कोशिश करे। लेकिन जरा देखिए लर्निंग, जरा देखिए पेशेंस कितना रिक्वायर्ड होता है मार्केट में। इन 3 महीनों के अंदर कई Stocks ने जबरदस्त रैली ली, लेकिन कई लोग इसमें अपने आप को फंसा हुआ महसूस करेंगे। लेकिन जो लोग ये समझते हैं कि यार उसने एंट्री ली है विद अ प्रॉपर प्लान कि स्टॉक आने वाले टाइम पे यहाँ से जोन करने का यानी कि फ्लाई करने का कोशिश करेगा और यहाँ पे मेरा प्लान फेल हो जाएगा, तो वो लोग इसमें बिल्कुल उम्मीद से पेशेंस से बैठे होंगे। लेकिन जो लोग यहाँ पे उतार चढ़ाव, ये तो भागा ही नहीं 3 महीने में, इस तरीके से एक सिचुएशन बना रहे होंगे, नहीं शॉर्टेड फ्रेम वाले। जो लोग बड़े फ्रेम वाले हैं, वीकली डेली के ऊपर फोकस करते हैं, उन लोगों को तो पता ही है कि वीकली में पेशेंस की बहुत रिक्वायरमेंट होती है, मंथली टाइम फ्रेम में पेशेंस की बहुत रिक्वायरमेंट होती है, तो वो लोग आराम से रेस्ट कर रहे होंगे, रिलैक्स कर रहे होंगे, उन्हें कोई चिंता वाली बात नहीं, क्योंकि उन्होंने रिस्क को मैनेज किया हुआ है। सबसे पहले उन्होंने अपनी कैपिटल, मान लो एक एग्जाम्पल 10 लाख की कैपिटल है, उसके 50 टुकड़े पहले ही कर रखे हैं और उन 50 टुकड़ों में से ये मात्र एक टुकड़ा है। एक टुकड़ा अगर साइड में भी पड़ा है, अगर लॉस भी कर दे तो उनको पता है कि उनका मैक्स लॉस कितना होना है। So this is called risk management. एक और स्टॉक का जिक्र करेंगे, उससे पहले हमने रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बात करी यहाँ पे। तो एक तो हो गया ओवरऑल Portfolio का, जो आपने 10 लाख के जो भी आपका ओवरऑल कैपिटल है उसको 50 टुकड़े कर दिए, this is one risk management. Again अब हर टुकड़े के ऊपर रिस्क मैनेजमेंट कितना है कि मान लो आपने स्टॉक को 300 के प्राइस पे खरीदा विद स्टॉप लॉस ऑफ 280, आपको पता है इसमें 80 पॉइंट का रिस्क है। Now you are able to understand कि 80 पॉइंट का रिस्क है, मैं कितना रिस्क इसमें ले सकता हूं।
वो important. This is second point of risk management, second level of risk management. चलिए एक और स्टॉक को देखते हैं, नज़ारा टेक्नोलॉजीज को भी समझने की कोशिश करेंगे। छोटे स्टॉक जरूर दिख रहे हैं, लेकिन जब ये भाग जाते हैं, आसमानों पे पहुंच जाते हैं, तब आप कहते हो वाह क्या बढ़िया स्टॉक है, बहुत भाग गए। लेकिन नज़ारा टेक्नोलॉजीज को मैं देखूंगा बड़े टाइम फ्रेम में, क्योंकि मैं आपको बार बार कहता हूँ बड़ा टाइम फ्रेम हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहता है। छोटे टाइम फ्रेम तो चलते रहते हैं, ऊपर नीचे उतार चढ़ाव देते रहते हैं, लेकिन बड़े टाइम फ्रेम में नज़ारा टेक्नोलॉजी को अगर बड़े टाइम फ्रेम में देखूँ तो इस स्टॉक का जिक्र पहली बार हम यहाँ से स्टार्ट करके बैठे हुए देखिए, equal lows with lower lows with divergence two point system, यहाँ से यानी कि इन जोन से स्टॉक का जिक्र करके बैठे हैं with stop loss of this. क्या भागा? नहीं भागा, बल्कि यहाँ पे बेहतरीन क्वालिटी का कंसोलिडेशन फिर से दे रहा है। उम्मीद करेंगे कि जल्द से जल्द ये भी जो है जाने की कोशिश करे ऊपर, लेकिन अभी तक ये जा ही नहीं रहा है। नज़ारा टेक्नोलॉजीज क्या जा पाएगा इन जोन्स तक? तो ये हैं Ready to Move Stocks जो कि बहुत टाइम से कंसोलिडेट कर रहे हैं, पर भागने का नाम ही नहीं ले रहे, लेकिन उस जोन में जरूर बैठे हैं, स्मार्ट मनी वाले जोन में जरूर बैठे हैं कि कभी भी ये यहाँ से लंबी फ्लाइट पकड़ ले, ऐसी जोन में बैठे हुए हैं। बट रिस्क मैनेजमेंट देखिए, जो फ्रेश एंट्री वाला यहाँ पे एंट्री लेगा उसका स्टॉप लॉस आपको पता है, जिसने इस जोन में एंट्री ली है उसका स्टॉप लॉस आपको पता है। अब मान के चलो थाउजेंड के लेवल पे मैं एंट्री ले रहा हूँ, मेरा स्टॉप लॉस बहुत डीप मुझे दिख रहा है, चार सौ पॉइंट, यानी कि बहुत ज़्यादा रिस्की मुझे स्टॉप लॉस दिख रहा है, तो मैं पोजीशन के साइज को कम करके रिस्क को मैनेज करूंगा। अर्ली इन द साइकिल जैसे मान लो मैंने यहाँ पे छह सौ पे एंट्री ली, मुझे दिख रहा था पाँच सौ के आसपास का स्टॉप लॉस है तो हंड्रेड पॉइंट का, लेकिन अब धीरे धीरे जैसे आप ऊपर जाते रहोगे तो ये रिस्क भी बढ़ता रहता है। वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को और उम्मीद करता हूँ आपको समझ में जरूर आएगा। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और प्राइस एक्शन ये सीरीज आपके लिए बहुत काम की है, इसको देखें, समझें, सीखें। Thank you, thank you for watching the video.